कैसे हैं आप लोग आपसे बच्चे होंगे तो कुछ टाइम पहले मैंने एक math का पजल दिया था जो कि यह था इसमें हमें कुछ यह numbers दिये थे उनकी equal to में भी कुछ numbers दिये वे थे अब यह numbers कैसे आया है यह यह puzzle था और यह कुछ solve नहीं हो पा रहा था तो मैंने सुचर में इसकी solve की एक वीडियो बना लेती हूँ तो चलिए देखते हैं कैसे solve होा सबसे पहले हम first वाली term को लेंगे 5 3 2 को equal रखा है हम यहाँ पे 1510 dw kे अब यसके equal कैसे आया है चलिए देखते हैं सबसे पहले हमें 5 को 3 से multiplied करना है मतलब जो फिर्ट वाली term है इसे second वाली से और third वाली से हमें multiply करना है 5 को 3 से multiply किया 15 आ गया 5 को 2 से multiply किया 10 में आ गया अब ये 22 कहा सा आ जा चलिए देखते हैं 15 और 10 तो हमारा आ गया answer अब देखते हैं 22 कहा सा आ अब ये जो 15 और 10 आ आ है इसको हमें करना है add 15 और 10 को हमने add कर दिया 25 हो गया और इस बीच वाली term को मतलब 25 में से हमें 3 को माइनस कर दिना है आगे हमारा 22 चलिए फर्स्ट वारा तो हमारा solve हो गया है एक और देख लेते हैं ये कैसे solve हुआ है 924 इसके equal दिया वाय हमें 183652 ये कैसे हुआ है चलिए उपर वाले method इपलाई करते हैं इसमें भी 9218 हो गया इसको हम ने इससे multiply गया अब इसको हम इससे भी multiply करेंगे 946 हो गया इन दोनों को जब हमने add किया तो 1836 6 और 8 कितने हो गया ये हो गया हमारे 14 एक कैरी चला गया 314 और 554 हो गया 54 में से हमें क्या करना है बीच वाली term को माइनस करना है यानि 54 माइनस 2 और यह हमारा गया 52 तो चलिए देखते हैं अब लास्ट वाले का अंसर क्या आएगा लास्ट वाला जो मैंने आपको solve करने के लिए था वो था कि 955 के equal क्या होना चाहिए वो ही करेंगे हम जो हमने बाकियों में कर रहा है ये सब भी easy हो जाएं 90 में से आमने बीच वाली टर्म को माइनस कर दिया 5 को और 90 में से 5 गए हमारे आगए 85 तो यह हमारा इसका आंसर आगया तो एक आपके लिए solve करने के लिए जो question है वो है 928 के equal में में क्या रहा होंगी इसका आंसर कमेंट करके बताइए तैंक यू फॉर वाचिंग दिस